औरत 1967 की भारतिय हिंदी भाशा की फिल्म है जिसका निर्मान और निर्देशनेसेस बालनौरेसेस वासन यह 1966 की तमिल फिल्म चिट्थी का रीमेक है इसमें पदमिनी, फिरोज खान, राजेश खन्ना, प्राण, नाजिमा, ओपी रलहन प्रमुख भूमिकाओं में हैं साथ ही सहायक भूमिकाओं मेकन है यालाल, डेविड, ललिता पवार, लीला चिटनिस हैम फिल्म का संगीत्रवी ये फिल्म पूरी तरह से पारवती के जीवन के किरदार के इर्द गिर्द घूंती है पारवती, पदमिनी, आठ बच्चों वाले परिवार की बड़ी बेटी है जो अपने घर की मुख्य कमाने वाली है, उसका उद्देश अपनी पारिवारिक स्थिती को ऊपर उठाना और अपनी सभी बहनों की शादी करना है, जिसमें एक गूंगी लड़की भी शामिल है, इसलिए वह अपना पूरा जीवन लगा देती है और अप तांकि वह कड़ी मेहनत करती है, फिर भी जब वह आनंद, फिरोस खान से मिलती है, जिसे वह पसंद करती है, तो मुस्कुराती है, लेकिन उसकी परिस्थितियां उसे आगे बढ़ने से रोकती हैं, मनोहरलाल, प्रान, एक व्रिधा अमीर आदमी और छे बच्चों का पिता दोबारा शादी करना चाहता है और दुलहन की तलाश करता है और पारवती पर नजर रखता है, उसकी और से शादी का प्रस्ताव रखा जाता है, जिसे सुरेश और पारवती की मा, लीला चिटनिस, स्वीकार नहीं करती, भले ही उसके पास पैसे हों, लेकिन पारवती ने इस प्रस्ताव को इस आधार पर स्वीकार कर लिया कि अगर वह उससे शादी करेगी तो उसकी पारिवारिक स्थिती में सुधार होगा। सुरेश ने उसे शादी से पीछे हटाने की पूरी कोशिश की, लेकिन वह इसे स्वीकार नहीं करती। पारवती मनोहरलाल से शादी करती है और उसके परिवार में कदम रखती है। मनोहरलाल के परिवार के सदस्य जो उसकी शादी के खिलाफ हैं।